Hello guys, welcome once again. स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज की ये वीडियो होगी कि क्या यूके में न्यू रूल के इम्प्लीमेंट के बाद भी डिपेंडेंट वर्क वीज़े पे आना पॉसिबल है, अगर पॉसिबल है तो कैसे, एंड जो न्यू रूल है वो किन पे इम्प्लीमेंट होंगे, क्योंकि अभी भी बहुत सारे लोग बहुत डाउट में हैं न्यू रूल्स को लेके, तो थोड़ी सी उसकी डिस्कशन भी करेंगे। तो अगर आप इन दोनों में से किसी भी टॉपिक में इंटरेस्टेड हैं तो watch this video till the end ताकि आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल पाए। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो मेरा नाम है गुरप्रीत, आप देख रहे हैं you me and England's life. तो अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप ये चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो for more informative video, specially about UK life, UK visas. अगर आप यूके में आ चुके हैं तब भी चैनल आपके लिए हेल्पफुल होगा, और अगर आप आने का प्लान करें देन इस चैनल पर डेफिनेटली आपको बहुत सारी ऐसी वीडियोस मिल जाएंगी जो किसी ना किसी वे में आपकी हेल्प जरूर करेंगी। So do subscribe guys if you are new at my. चलते हैं आज का टॉपिक। तो यूके की गवर्नमेंट ने लास्ट दिसंबर 2023 में कुछ न्यू रूल अनाउंस करे थे, स्पेशली डिपेंडेंट्स को लेके, जिसमें उन्होंने बोला था कि वो यूके में हेल्थ केयर वीजा पे डिपेंडेंट को बैन कर देंगे। उसके बाद काफ़ी लोग काफ़ी कंफ्यूजन में थे कि कब ये रूल इंप्लीमेंट होंगे, होंगे भी कि नहीं होंगे। काफ़ी लोग इस डाउट में भी थे, पर उन डाउट को भी खत्म करते हुए लास्ट वीक जो यूके की गवर्नमेंट है उन्होंने फाइनल डेट भी अनाउंस कर दी। तो जो डेट है वो है eleventh of March. Eleventh of March के बाद डिपेंडेंट यूके में नहीं आ पाएंगे ऑन हेल्थ केयर वीजा। पर काफ़ी लोग इस चीज़ को लेके कंफ्यूज है अभी भी, तो उन सारी कंफ्यूजन को पहले डिस्कस करते हैं, देन अदर ऑप्शंस को हम एक्सप्लोर करेंगे। तो इलेवेंथ ऑफ मार्च के बाद आपकी कोई भी न्यू एप्लीकेशन डिपेंडेंट वीज़ा के लिए एम्बेसी में सबमिट नहीं हो सकती। यस, पर अगर आपकी एप्लीकेशन ऑलरेडी सबमिटेड है देन आप पे कोई भी अफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि काफ़ी लोग एक चीज़ क्वेश्चन मुझसे बार बार पुट करते हैं कमेंट सेक्शन में कि अगर हमारा कॉस्ट और हमारी प्रोसेसिंग इलेवेंथ मार्च से पहले हो जाए और हम अपनी जो बायोमेट्रिक है वो इलेवेंथ मार्च के पहले कर दें, इन केस जो हमारा Visa है वो इलेवेंथ मार्च के बाद आता है, क्या हम पे ये रूल अफेक्ट होगा? तो आंसर इज नो, क्योंकि जो भी रूल यूके में आते हैं वो होते हैं Visa अप्लाई करने के लिए। तो अगर आपकी Visa एप्लीकेशन इलेवेंथ मार्च से पहले ही सबमिट हो चुकी है देन आप जो ये रूल है उसी के अंडर आएंगे जो अभी तक रूल चल रहा है जिसमें आप डिपेंडेंट ला सकते हो। अगर आपका रिजल्ट बाद में भी आता है तब भी आप यूके में ट्रैवल कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी लोग ये भी क्वेश्चन पुट कर रहे थे कि अगर हमारा जो Visa है वो बाद में आ जाता है क्या हमें कोई ट्रैवलिंग में तो प्रॉब्लम नहीं होगी? तो आंसर इज नो, आपको ट्रैवलिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। वैसे तो आपको इसके बारे में कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं करेगा, पर इन केस अगर कोई आपसे कोई क्वेश्चन पुट भी करता है तो आप बोल सकते हो कि आपकी जो एप्लीकेशन थी इस डेट से पहले थी, आपको Visa मिल गया है इसीलिए आप ट्रेवल कर रहे हो। इसके अलावा जो एक बहुत बड़ा डाउट लोगों का आ रहा है, कुछ लोगों ने ये भी पूछा था कि अगर हम सिंगल एप्लीकेशन डाल दें, डिपेंडेंट साथ में ना डालें और हमारा Visa जल्दी आ जाए, क्या पॉसिबल है कि अपने डिपेंडेंट को हम साथ में ले आएँ? तो आंसर इज़ येस. अगर आप अकेले भी इस टाइम पे एप्लीकेशन सबमिट करते हैं मेन एप्लीकेंट की, या खुद आप मेन एप्लीकेंट हो, तो अगर आपका Visa है वो इलेवेंथ मार्च से पहले आ जाता है, देन आप एलिजिबल होंगे कि आप अपने डिपेंडेंट को साथ लाएं। पर इस केस में अगर आपका Visa इलेवेंथ ऑफ मार्च के बाद आता है, क्योंकि आपके Visa की डेट उसके बाद की होगी, उस केस में शायद आप अपना डिपेंडेंट साथ में नहीं ला पाओगे, क्योंकि आपको Visa इलेवेंथ मार्च के बाद मिलेगा और जब आपको Visa मिलेगा उसी के अकॉर्डिंग आप पे रूल इम्प्लीमेंट होंगे। तो ये थोड़ा सा रिस्की रहेगा कि इलेवेंथ मार्च के बाद अगर आपको Visa मिलता है देन आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इससे मिलता जुलता साथ में एक डाउट और क्लियर कर देती हूँ, जो लोग यूके में ऑलरेडी ये जॉब कर रहे हैं, हेल्थ केयर पे जॉब कर रहे हैं, क्या उन पे भी ये रूल इम्प्लीमेंट होंगे? तो काफ़ी ऐसे कमेंट भी आए थे, तो आंसर इज़ नो। जो लोग ऑलरेडी इस Visa कैटेगरी पे हैं, आप अपने डिपेंडेंट कभी भी बुला सकते हैं, अब भी बुला सकते हैं, इलेवेंथ मार्च के बाद भी बुला सकते हैं, वन ईयर के बाद भी बुला सकते हैं, क्योंकि आप पे जो रूल है वो पहले वाले ही इम्प्लीमेंट होंगे, आप पे न्यू रूल इम्प्लीमेंट नहीं होंगे। तो आप लोगों को टेंशन लेने की कोई भी बात नहीं है, तो आप पे कोई भी ऐसा रूल नहीं लगे। तो अब हम बढ़ते हैं वीडियो के सेकंड पार्ट की तरफ एंड बात करते हैं कि हेल्थ केयर पे डिपेंडेंट तो इलेवेंथ मार्च के बाद बंद हो जाएंगे, ये तो श्योर है, पर क्या उसके बाद कोई अदर ऑप्शन होती है आपके पास यूके में dependents को लाने की या dependents के साथ आने की, स्पेशली ऑन वर्क Visa? तो आंसर इज़ येस। तो अभी भी आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं, क्योंकि यूके ने ओनली हेल्थ केयर पे डिपेंडेंट बंद करे हैं, स्किल वर्कर पे अभी भी आप अपने डिपेंडेंट ला सकते हो। तो स्किल वर्कर में और सारी फील्ड्स आती हैं एक्सेप्ट हेल्थ केयर। आप किसी भी और काम में आ सकते हो, आप किसी टेक्निकल फील्ड में आ सकते हो अगर आपका बैकग्राउंड है। अगर आपका कोई बैकग्राउंड टेक्निकल फील्ड का नहीं है, उसके अलावा जो नॉर्मल यहाँ पे यूके में काफ़ी फील्ड्स हैं, लाइक कंस्ट्रक्शन की फील्ड्स उसमें ऐड है, या फिर अगर आप किसी कैफ़े के मैनेजर बन के आते हो या किसी होटल के मैनेजर बन के आते हो, तो ऐसी काफ़ी छोटी छोटी jobs भी अवेलेबल होती हैं जिसमें आप यूके में स्किल वर्कर Visa ले सकते हो। तो उस केस में आपके डिपेंडेंट, आपके किड्स भी आपके साथ ट्रैवल कर सकते हैं। पर उसमें जो एक ट्रिकी पॉइंट है वो ये है कि आपकी जो सैलरी का थ्रेशोल्ड है वो आपको फुलफिल करना पड़ेगा। Thirty eight thousand seven hundred salary हो जाएगी अप्रैल से। तो अगर आप अप्रैल से पहले Visa सिक्योर कर लेते हो तो जो भी उस फील्ड का, जिस भी फील्ड में आप आने वाले हो, उसका ऑनगोइंग रेट चल रहा है, या तो आप उसमें आ सकते हो, अदरवाइज आपको आपको अप्रैल के बाद अप्रॉक्सीमेटली थर्टी नाइन थाउजेंड सैलरी मिलती हुई होनी चाहिए।
तो चाहिए।
कौन सी और फील्ड्स रहती हैं स्किल वर्कर की, थोड़ा सा मैं शो कर देती हूँ। काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि और कौन सी फील्ड में हम आ जाएं। तो नेक्स्ट मैं थोड़ा सा आपको स्लाइड दिखाती हूँ, आप उसको देख सकते हो। इसका जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगी, आप खुद भी देख सकते हो।
तो ये है वो लिस्ट जो कि यूके की शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट है, जो ऑफिशियल साइट पे आपको मिल जाएगी। कुछ ऐसी नज़र आती हैं जिसमें हर तरह की जॉब ऐड है, जिनमें आप स्किल वर्कर पे आ सकते हो, पर आप टीयर टू Visa पे इन फील्ड्स के अलावा भी आ सकते हो जो कि शॉर्टेज ऑक्यूपेशन में नहीं है। सिर्फ आपकी कंपनी का लाइसेंस होना चाहिए। तो आपको उस उस केस में क्या होता है कि आपको जो फ़ीस होती है वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है, क्योंकि स्किल वर्कर में अगर वो है फील्ड तो थोड़ी सी फ़ीस कम होती है, बट अदरवाइज़ आप उसमें भी आ सकते हो। और इस लिस्ट के बारे में अगर आप जानना चाहते हो डिटेल में, क्योंकि यही वो लिस्ट है जो jobs भी आप सेपरेटली कर सकते हो अपनी जॉब के अलावा, तो मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी।
यूके में डिपेंडेंट टोटली बैन नहीं हुए हैं। यूके में डिपेंडेंट अभी भी वर्क Visa पे आ सकते हैं। सिर्फ एक ही ऐसी फील्ड है हेल्थ केयर, जो कि इस टाइम पे सबसे ज़्यादा यूज़ करी जा रही है, क्योंकि थोड़ा सा ईजी रहता है इसमें Visa लेना। तो सिर्फ उसी फील्ड में जो डिपेंडेंट है उन्हें बंद करा है। उसके अलावा बाकी सारी फील्ड्स अभी भी खुली हैं। यूके अभी भी आपके लिए खुला है, अभी भी आप अपने डिपेंडेंट के साथ यूके में मूव कर सकते हो। तो डोंट लूज होप। तो गाइस ये थी आज की वीडियो अबाउट जो आपके डाउट थे स्पेशली डिपेंडेंट Visa को लेके। होपफुली काफ़ी लोगों के क्लियर हो गए होंगे। स्टिल अगर आपका कोई डाउट है तो नीचे मुझे आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो। इसके अलावा आप मुझे फॉलो कर सकते हो ऑन इंस्टाग्राम, आप मेरा फेसबुक का ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, पेज भी लाइक कर सकते हो। इन सारी चीज़ों का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep subscribing, keep supporting, bye.